हालो दियर फ्रेंड्स वेल्कम बैग आज हम आपके लिए नेक्ट्स टॉपिक आपने एडवर्टाइजमेंट्स पढ़ दिये उसके सिर्च टाइप्स उसके बाद इंविटेशन हमने पढ़ दिया फॉर्मल रिफ्लाइज और इंफॉर्मल रिफ्लाइज अब अगला टॉप तो सब्सक्राइज पिए नियुक्राइज मार्क्स टॉप ऑस्पीट टूप रिमेट आप कि और हमार्किंग इसकी फार नंबर्स की रहे जोते हैं और तो कि नार्टीस तो देखिये कैसी लिखा जयता है किसको लिखा जयता है कौन लिखता है क्यों लिख में एक सूछन पूपती आपशुचना बहृँ तो उसमें देखिये सार। कि सथांड के कोई अचय कोई हम यह कोई की का हमोब आधि के द्वारा आधि Lukas अपने संस्थान में काम कर रहे किसी भी करमचारी अथ्वा किसी भी काम करने वाले वेक्ति को किसी संबंद में अगर कोई सूचना देनी होती है तो उन संस्थानों के द्वारा नोटिस निकाले जाते हैं अब जैसे स्कुल कोलेज के माने तो स्कुल कोलेज में किसी को कोई सूचना देनी होती है तो स्कुल कोलेज में मैंगेट के पास में नोटिस बोर्ड जरूर लगा रहता है जिसके लिए सूचना नाम भी बता दीया जाता है या फिर दूसरा तरीका यह वोता है किकी जैसे लगने के बज़ाए सब्सक्राइब सुनक यौन निकाले स्कुल्ड दिया गाली है खिशिक हो छक्क Le characters लिख सकते हुए जगह नहीं बचेगी और बोर्ड पर अगर अगर अपने ब्लेंग पेपार्स में लिखके और बोर्ड पर चिपकाएंगे तो पचासों नोटिस लग सकते हैं तो इन में क्या है मतलब किसी भी अपने यहां पर काम करने वाले करमचारी को संस्थान के बारे मे इस टाइम में बहुत क्या बार चल रही है संस्थान आपको कोई सूचना देना चाहता हो तो ऐसे समय में संस्थान निकालते और फिर बहुत नोटिस आपको जानी होते हैं तो देखिए बच्चों या डेफिनेशन लिखता हूं इसकी में यानि कि देखिए बच्चों के द्वारा नोटिस किसी भी संस्थान के द्वारा अपने यहाँ काम कर रहे करमचारियों को किसी करमचारियों को किसी विशिये पर सूचना देने के लिए निकाले जाते हैं कि द्वारा नोटिस किसी भी संस्थान के द्वारा अपने यहां काम कर रहे करमचारियों को किसी विशिये पर सूचना देने के लिए निकाले जाते हैं कि या फिर कोई साधारण वेखती होता है उसको नोटिस निकालना हो तो वह खुद के इस तरह पे निकालता है जैसे मान लेजिए को फाइल हो जाए पर्स हो जाए तो उसके संबंद में आप नोटिस निकालेंगे तो वह आपके अकोर्डिंग ही निकलेगा या तो आप संस अकना से निकालतेंगे अगर आप अपकर निकालते हैं कि उसके समसा कर सकते हैं ऑई कि करेद्स होती है इसके भात सब्सक्राइब क्राव कि मतले रुक कोता हो जो प्रारूप की यॉख कि अग्या राजूप आपको बनाटे बताते हैं इसका है कि अग्यान को देखिए बचोफ नौटिस में सबसे पहला जो बोक्स पढ़ता है इस बोक्स में आपके आता है दोने तरफ बरापर जादे छोड़ते हुए कि इंस्टिटूट नेम कोमा और प्लेस नेम को मा प्लेस नेम आपको पहले प्लेस में उसके बाद दूसरी लाइग बनानी है दूसरी लाइग में आप नौटिस निकालने के डेट लिख दीजिए या पिर नौटिस वड़ दीजिए तो दूसरी लाइग में देखो नौटिस वड़ आप लिखेंगे तो बिल्कुल बीच में लिखना आपको और उसे डार्क करना है तो यहां पर इस तरह से नौटिस और आजएगा है हुआ कि को अगया है कि अगया कि अगया कि अगया और उसके नीचे एक बास डार्क लाइं कर देजिए तो नौटिस बिल्कुल बीच में आता है इसके बात तीसरा बोक्स बन जाएगा कि था बर बनेगा तो थिसरे बोक्स में आपको क्या करना है वोक्स में डेट डाज नहीं है कि कि जनी का नेकला वोनखें समय मैं से ळ हम्दक देसे घिल गया है जिसे डेट आगा है खोला कि 23, 2020 4 जिश्ug wider आपको डेट बारे में शेग स्वेय खोला तो चोता बोक्स बनने के वाद इसने क्या लिखना इसमें आपको सब्जेक्ट लिखना जैसे आप लेटर बनाते उसमें सब्जेक्ट देते कि पुशी तरह यहां पर भी आपको बताना पड़े कि किस वी शैपिश निकाल रहे कि इस चोटे या बड़े अक्षरों में जैसे आपके छाओ आपने चलते हैं जैसे मैंने लिख दिया कि भाई यह नोटिस फॉर यानि के लिए निकाला जा रहा है और जैसे आगे लिख दिया और दिवाली वैके संग्ष यह निए नोटिस दिपावने की चुट्टियों के बारे में अध्यापक और विध्यारतियों को सुचना जैने के लिए निकाला जा रहा है आप देखते हो जैसे आपकी कोपी होती है कोपी में इस तरह का पेज होता है अच्छों कोपी में इस तर तो याओं अध्यास का आड़ी में पर शचूई मरेने आते हैं तो आप्थे चाह बेड़ा है कि यह बाए कि आ देखेक आख लाइना में और त्यप्के हो Quran ना और ये पांच लाइन है इसको उनको डार कुछ आपको इसको आपको डाइनों के भाद में जो नीच लाइने भाद में और अब में आपको कोई डार्क लाइन नहीं करनी जैसे है वैसे आपको छोड़ना सब्सक्राइब करने जिससे डार को जाए अलग से दिखने चाहिए अलग से दिखने चाहिए उसके बाद आपको डार करने की जरूरत नहीं है तो यहां पर आपके देखिए इंटर्नल पार्ट आता है कि इसको आप इस जरू से चीप में बहुत सकते हैं यह सब आने के बाद में यह लास्ट में नौटिस पतम होने के बाद एक लाइं छोड़े करके आपको यहां पर रिखना पड़ता है नाम यानि कि किसने नौटिस निकाला है और उसके बाद है आप यहां पर एक पोस्ट रिख देंगे विख्या रही है और उसके बाद लाइन बंग कर देंगे दूसरा तरीका यह होता है कि आप पहले पोस्ट रिख दें और नाम पिशक्टे इसे आ गया हthree है तो नौकि बेम लुक्ष्च लिखने पड़ेगी पेहले पोस्ट देंगे तो उसके नीचे नाम लिखना परेगा और यह जय पिर आप लाइन घरा कर दें तो इस तरह आपका परदें में नोटिस लाइटंइं अब देगी जब चेस्टो